मुझार दूस्तों मैं हूँ आपका डॉक्टर सजल सरकल सब्सक्राइब कर दूस्तों आज मैं आपको बैया दिक अच्छा क्रीम के रिव्यू के बारे में बताऊंगा जो काफी इंपोर्टेंट है दिखा जाए तो और आप सभी लोग जानते हैं कि आपके घर में हमारे घर में दुनिया के हर किसी के घर में बच्चे तो जरूर रहते हैं और वे लोग रिगूलर खेलते कुदते भी हैं और इसी खेलने कुदने के द्वारान वे लोग जनूब गिर जाते हैं और गिरते हैं उनके हाथों में पैरों में चोट वगरा भी लगता है और इसी चोट के द्वारान हम माता पिता लोग बहुत टाइम पे बेचैन भी हो जाते हैं कि हमारा बच्चा गीर गया है चोट कहीं ज्यादा नहीं लग गया है कहीं कड गया है छिल गया है तो इसी चीज को मैं दूर करने के लिए थोड़ा सा कुसिस किया हूँ और एक बहु हुमेपेथिक क्रीम के रिव्यू आपको आप मैं बताऊंगा अगर आप लोग इस क्रीम को रखते हैं तो मेरे हिसाब से तो काफी अच्छा है और जिससे कि आपको फर्स्ट ट्रीटमेंट आपके बच्चे को मिल सके और उसके बाद आप अच्छे तरीके से डॉक्टर के क किल गया है खिलने के समय Гिर जाने पर तो यह काफ़ आसानी से ठीक हो तो दोस्तों यह समय फर्स्ट ट्रीम क्रीम का GY another product क्रीम और यह जमने हम इसको के लेकिन मैं खास प्रावधान इसमें बच्चों के लिए बोलूंगा क्योंकि बड़े तो एक बार नेगलेट भी कर सकते कि चलो इसको छोड़ दिया जाए कि यह तो मामूली कड़ गया बात में देखेंगे या इसे ही ठीक हो जाएगा यह बड़ों का सोच भी रहता है लेकिन मैं इस्पेशली फोल्स दे रहा हूं बच्चों के लिए और मेरा सलाव यह है कि आप लोग जरूर इस क्रीम को अपने घर पे रखिएगा ताकि आपका बच्चा जब दी गिर जाए तो इस क्रीम को अगर आप लगाते हैं तो आप 50-70% आपके बच्चे सेफ हो जाएगे को दोब इसमें कॉमपॉजिशन है क्लेंडूला क्यूज इचनेसिया क्यू मिलिफोलियम उत्यू जो की बहत स्ट्रोंग कॉमपॉजिशन है इस्पेशली घाव में कर जाने पर छेल जाने पर हम इसको लगाते हैं और आप इसको रखते हैं तो मैं तो आपको जरूर कहूंगा काई इसको रखी इस क्रिम को ताकि आपका घर में आपका बच्चे लोग सैफ रहें यह क्रीज आन कमपनी का नाम दूस्तों फर्स्त डेट क्रीम जैसे हूं प्रिश आप इस जानकर ही हो तो भी आप मुझसे सलाह पूछ सकते हैं ताकि मैं तो बैठा ही हूँ इसलिए कि आप लोगों को मैं होमिपेती का जितने भी best solution है देनी के लिए हमेसा कोशिस कर रहा हूं बहुत limited time period में मैं आप लोगों के लिए time निकाल रहा हूं ताकि मैं आप लोगों को अच काफी लोगों का problem solve भी हो गया काफी लोगों का problem solve भी हो रहा है और मुझे इससे काफी ज़्यादा खुसी भी हो रहा है कि मैं अपने देश-बस्यों के लिए कुछ कर पा रहा हूं क्योंकि offline में तो मैं सिव अपने जगह तक कि अपने district तक ही मैं इसी मित हूँ लेकिन online के तुरू मैं हमारे देश-बस्यों के पूरे country को मैं देख पा रहा हूं यहां बैठके और उनसे मैं contact रहे पा रहा हूं उनका problem को मैं सुन रहा हूं उनका problem को मैं दूर करने के कोशिस कर रहा हूं जो भी मेरा best experience मैं उनको दे रहा हूं और जब यह लोग ठीक हो रहे हैं तो मुझे काफी अंदर से ही खुशी महसूस हो रहा है और इसी के इसी सोच विचार के लेके मैं आगे भी बाढ़ रहा हू ताकि मैं maximum to maximum लोगों का problem को solve कर सकूँ जोस्तों इसी के साथ ही आज के topic को आज हम समाप्त करते हैं आसा करते हूं अब सभी लोग सोचत रहे हैं पुशल मंगल रहे हैं नमस्कार